नमस्कार विवर्स आज के इस एपिसोड में चानक के नीती के हम देखेंगे कि एक राजा की टीम कैसी होनी चाहिए किसी भी एक राजी के अंदर एक राजा की टीम होनी चाहिए आचारे चानक की गई हिसाब से तो वो टीम कैसी होनी चाहिए उसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी-पूरी जानकारी लेंगे तो आईए शुरू करते हैं सब्तांगत थियोरी के बारे में ये एक बहुत important topic है और आप लोगों के बहुत काम आएगा So viewers, आज हम लोग 7th episode में सब्तांगत थियोरी के बारे में पढ़ेंगे तो आज सब्तांगत थियोरी क्या है उसको एक बार समझने की कोशिश करते हैं In ancient period in India, the people have a traditional view That the state has an organic whole The political speculation before Kautilya had to recon with this tradition तो यहाँ पर क्या पहले के जमाने में ये सोचा जाता था इंडिया में कि जो उनका राज्य है, जो उनका एरिया है, जो उनकी शहर है, वही मात्र भूमी ही सब कुछ है लेकिन Kautilya के आने के बाद, उनके political नजरिये के आने के बाद ये tradition थोड़ा थोड़ा change होने लग गया Kautilya refers to the seven elements of the state which constitute the सब्तांगा थेयरी These seven elements are the organs of the state तो पहले जैसे की सोचा जाता था कि whole and soul सारी state ही सब कुछ है लेकिन Kautilya ने यहाँ पर क्या किया, state के management को तयार करना शुरू कर दिया ऐसे ही सब कुछ इधर उधर से चल जाएगा वाली थेयरी, काम नहीं आने वाली थी तो Kautilya ने जो है, चानकी ने जो है, वो सब्तांगा थेयरी के थूरू सब कुछ जो है, ठीक से manage करने लग शुरू करने लग गए तो यहाँ पर उन्होंने साथ अलग-अलग divisions तयार करके, उनको as an organ, जो है, एक state के organ के तरह काम करने में लगा दिया तो सब्तांग थेयरी में कौन-कौन से चीजें हैं देखते हैं, पहला है स्वामी, मतलब the lord, जिसको की generally हम लोग king कहते हैं मतलब जो राजा है, उसको स्वामी कहा गया है, वो lord के तरह काम करता है, जो की राज करने का काम करता है, उसके बाद आते हैं अमात्य, जिसको की minister कहा जाता है आज के दौर में पहले बहुत सारे अमात्य जो है वो बनाय जाते थे जो की स्वामी की या राजा की जो है मंत्री परिशद में काम करते थे मतलब स्वामी जो है इनको time to time salary देते थे और जो है सारी चीजे यहाँ पर अमात्य उनके साथ में काम करते थे अमात्य उनको suggestion देते थे तब जाके जनपद की बात यहां पे है, जनपद जिसकों की आज territory कहा जाता है, मतलब मान के चलिए एक जिला, एक state के अंदर जैसे कई सारे जिले होते हैं, वैसे ही एक जो राज्य है, उसके अंदर कई सारे जनपद यानि territories होते हैं, उत्तर प्रदेश में आज भी जनपद शब्द का इ ताकि बाहरी ताकतें आके उस पे हमला ना करे, और हमला करे तो भी उनको जो है नाको चने चबाने पड़ जाए, यहां पे पांचवा और important चीज है कोश, जिसको की treasury कहा जाता है, तो कोश जो है tax लेकर कोश जो है पैसे जमा करता है, और यह पैसे जो है लोगों के काम में आते हैं, और यहां पे 6 चीज है दंड यानि आर्मी, आर्मी जो है सुरक्षा का काम देखती है और दूसरे जगे पे दूसरे resources पे अगर कबजा करना रहे तो वहां पे कबजा करने का काम भी करती है, सात्वा चीज यहां पे है सब्तांग थियोरी में है, वो है मित्र यानि ally, मतलब साथी, मतलब हमारे स्टेट के साथी और कौन-कौन है, पीछले वीडियो में हमने देखा कि 2-3 तयार की थी चानक्यने, एक जो border हमारे साथ share कर रहे हैं, वो countries हमारे साथ border share नहीं कर रहीं, वो जो है हमारी दोस्त बन सकती है, तो यहां पे यह दोस्त काम आने वाली चीज है, जब कभी हमारे देश में कोई चीज डेफिसीट में चले जाए, यानि कम पढ़ जाए, तो यही मित्र हमको वो supply देते हैं, बदले में हमारे पास जो surplus है, वो supply में उनको देते हैं, तो यहां पे आप समझ रहे होंगे, सारा एक सिस्टम बना हुआ है, स्वामी है, जो की कोश में treasury जमा करते हैं, पैसे जमा करते हैं, और अमात्य जो है decision लेने में help करते हैं स्वामी को कि क्या करना चाहिए, जिससे की development का काम हो, लोगों के भलाई का काम हो, यहां पे लोगों को जन्पद के अंदर divide करके रखा गया है, ताकि एक एक जन्पद जो है easily काम कर सके, उसकी जो efficiency है काम करने की वो बढ़ सके, और जन्पदों के शहरों के रक्षा के लिए यहां पे दुर्ग और दंड का यहां पे प्रावधन किया गया है, और मुश्किलों के समय मित्रों का यहां पे प्रावधन किया गया है, तो सप्तांगत थियोरी को हम लोग अगर detail में पढ़ हैं, तो seven organs are considered to be vital essential for the unity of the state, तो यह चीजें एक state को develop करने में उसके अंदर unity लाने के लिए बहुत help करती है, the state formed on territorial basis, तो यहां पे state जो है उसको territorial basis पे जो है बनाया गया है, the state provided adequate protection for the citizens, तो यहां पे state का धरम क्या है, जो citizens है, जो नागरिक है, उन लोगों को एक have a well defined foreign policy, well disciplined army and stable government, तो state के पास और क्या क्या होने चाहिए, एक अच्छी विदेश निती होनी चाहिए foreign policy की दूसरे देश के साथ हमको क्या व्यभार करना है, उनको क्या supply करना है, उनसे क्या supply लेना है, उसके अलावा अच्छा disciplined army चाहिए, ताकि state की रक्षा अच्छे से हो सक यह, ताकि जो है, अच्छे से smooth functioning हो सके, the state collect revenues from the people, तो यहाँ पे state को कमाई कहां से होती है, revenue के जरीए, जो कि एक आधम आदमी भरता है, कोटिल्य डिफाइंड पोजिशन अफ ए किंग as a servant to the people, ताकि लोग पैसा दे रहे हैं, तो उनके भरोसे को कायम रखने के लिए, कोट declaration दिया, कि राजा जो होते हैं, किंग, वो actual में दास होते हैं, पब्लिक के, वो पब्लिक के सेवक होते हैं, हाँ, यहाँ पे the main duties of the Amati is to assist the king, जैसे कि मैंने बताया, Amati जो है, सुझाव वगेरा देते हैं, किंग को assistance देते हैं, जहाँ पे किंग खुद नहीं जा सकते हैं, व वो state के area को define करता है, यह जो है, बहुत important चीज है, जैसे कोई भी मतलब border का area हो गया, वहाँ पे conflicts ना हो, इसलिए जनपद का निर्मान करना बहुत ही जरूरी है, Cautilia in keeping the tradition of Hindu political thought, upholds the saptang corner stone in the structure of the theory of the state, तो यहाँ पे Cautilia ने एक Hindu political thought को जो है, अफोल करके saptang theory को तयार किया है, तो I hope आप लोग समझ गये होंगे, कि saptang theory क्या है, किसी भी state के साथ बहुत important अंग कौन कौन से है, एक स्वामी, एक अमात्य, एक जनपद, एक दुर्ग, एक को कैसे काम करते हैं, यह आप लोग समझने की कोशिश किये हैं, इस वीडियो के थुरू हमने आपको बताने की कोशिश की है, तो सब्तांग theory यह थी आज की वीडियो, अगले वीडियो में, हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में, कि एक army और civil administration according to the चानक की नीती, according to the आर् आज के वीडियो में वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, थांक्स फो वाचिंग